पीसेज गोजर गुजर गुजर की जोगों अवेकर वामुद्धानी सुमिख्षा करते हैे तो पूरा देश आजयादी जीवन जीता है अब जब धर्मिकरंदों की समिक्षा होने लगी है तो ये तिल मिला रहे हैं, बोख लारे हैं, क्यों भाईया, क्यों परेशान हो रहे हो, जब आप एकसप्ट क्यों नहीं कर लेते हैं, आपसे गलतियां होई हैं, उन्हें गलतियों को आप एकसप्ट नहीं करते हैं, आपकी इसलिए समाज में देश में सुधार नहीं होता इसलिए आप हमारे ब्रोध पर आ जाते हम सही बात वोलते हैं तो हमारे साथ खड़े होने के वजाए हमारे खड़े हो जाते हैं स्वामी परशाद मौर्या जी के बयान से एकदम सहमत हूं पर आफ अलबर से लेक हैं अगर तालने का अर्थ उन्हें न wal운 और जानता लना होगा इस त्रीक का अर्थ क्या निकालेंगे साथ जो शीशा पिगला करके कान में डाल देते थे अगर बच्चा भी मंत्र सुन लेता था तो इतने अपराद था मंत्र सुनना भी कि उसके कान में शीशा पिगला हुआ डाल देते थे आप समझ सकते कि कितनी पीडा रही होगी तो आप उस शीशा पिगलाने की जो जो दर्द है को आप मतलब किया संग्या देंगे तो परिश्थितियां अगर उस समय अलग 농 Arab Tea संस्क्रित निखा और लोगों ko शिक्षा से वंचित रखा जब लोग संस्क्रित में क्या बोल रहें आज भी मैं बता तो का मतलब इस देश की मंत्र हो जिसका मतलब सारी जंता जानती हो जिसका आर्थ सारी जंता जानती हो और उसकी अर्थ पर जंता काम करती हो जितने साधियों में मंत्र बोले जाते हैं शाधी करवाने वालों को ना लड़के को पता होगा कितने मंत्र यह किस बात के बोले जा रहे हैं ना लड़के को इनको बैन कर देना चाहिए और जितने भी लोग इस तरह की विचार धरा को मानते हैं फॉलो करते हैं यह उसके ऊपर चलते हैं सोच रखते हैं ऐसे लोगों को अपरादिक दंड के तहट सजा देनी चाहिए आफ अपमान कर रहे हैं धार्मिक गरन्थों का हमारी भाई तुमने हसे अजिए वो हमें जी आसा बेंता हैं पिर मुझे मधारा का रागास भी ने कि यहिंक सॉमांगार्ण करनी करतhake में कीा है शिच्छा आड़नकरने करनी का आजादी आज सारे ने को सनॉत्छा बाता हिए उनके खिलाब बोलते हैं कुण सा हिंदू को उसरे ना किसी कि कुरवानी गई है एक कहानी अ कध रहा है तो अब समाटन पर फुदक फुदक के कहां तक घुमेंगे इस पर सवाल कर तो ही यहां खूच जाते यह फुदकते रहेंगे गलतियों के एकसप्ट नहीं करेंगे लेकिन हजार पर परपंच रच करके जूट को अपने लीप पॉधी करने कोशिस करेंगे ऐसी तारते रहे अज सदियों से तुम लोग तारते रहे, साल दर साला बड़ सो गुजर के तारते तारते, जब आज वो तारने का मतलब निकालने की बारी आई, लोगों ने इस पर सवाल खड़े कर दिये, तो तारने का मतलब आपने शिक्षित करना रख दिया, मान लो शिक्षित कर दिया, आपन मतलब जल्डी वाजी में हर बड़ा हाट में इन्होंने 50 लाग कॉपिया गीता प्रेश ने लगबग छपबाई हैं जिसमें इन्होंने कहा दिया कि भई धोर कम पर्शु शुद्र नारी सकलत तालना के अधिकारी यहां तालना का मिन्स शिक्षा देना शिक्षित करना है तो म अधिके लोग सवाल खड़े नकरें जब मेरी भहस जाकर के मेरी बख्री जाकर कि आई एस के एक्जाम में बैठे तो क्योंकि मैं कहा दूंगा मैंने इसको शिक्षित किया क्यूंकि बश्चित हो सकती है इनके धनम के इसाब से के केंद्र हो तारना के केंद्र हो गए अब जब जब शिक्षक ताड़ेगा तो मतलल लट से भी अगर ताड़ेगा तो कोई अवरोध नहीं होगा ना कोई सरकारिस में अब्जक्शन उठाएगी ना परेंस अब्जक्शन उठाएंगी लेकिन यह आरोप है आप लोगों पर कि आप लोग जान पूछ कर सनातन संस्कृ करता है ना कि हिंदू होने पर करता है हिंदू होने पर करता है तो आम जनता कराता बेरोजगारों कराता है स्वामी परशाद मौरे जी ने जो कहा है वो सही कहा है मैं स्वामी परशाद मौरे जी के बयान से एकदम सहमत हूं उसके बाद में अभी क्या क्या क्याते हैं परजापती है त्रिवेंद्र परजापती जी उन्होंने भी कहा है कि धरम ग्रंथ सारे जला देने चाहिए इनम कि लिए तो लोग नीजन में न कोई भी बच्चा जनवा तो धर्म गरंथ की सुरक्षा के लिए वह कोई जन्मा इंसानित के लिए उसको तो धर्म क्ना चिपकाब लगाव उनकी गलतियों को इतना इतना मतलब बचाने की सब्सक्राइब कोशक्राइब...... सब्सक्राइब तो जूट तिल में लाता है, बोख लाता, परेशान हो जाता है, और वो क्या करता है, नहीं ने परपंच रहता है, आप ही देखिए कोई किसी को छल के द्वारा किसी को कबजे में किया होगा, जब उसकी निकालने लगाएगा कि इस आदमी ने में जूट बोला है, जूट बो कोशिस करते हैं, यह इतने और कुरूब दिखाए देने लगते हैं, मतलब एक जूट जो होता है, जितना सच्चा बनने कोशिस करता है, वो इतना और गंदर ग्रहनी दिखाए, उसकी घिन आने लगती है, लेकिन जो रामायान है, जो वालमी की इनने लिखी है, उसमें और तो, जो वह जो जो कोशिस करते हैं, बोट जाती हैं, तो भाझान है, सफोरश जाई लिखी है, जो भीना नोक्यों भीन एक है, जाने को गव्य है, जो लोग जो लेकिन तुलसीदास ने मानी नहीं, हम तो तुलसीदास जी धन्यवाद, आप भली दुनिया में नहीं है लेकिन आप हिंदी में लिखके गए, हम जैसे मूर का ज्यानी जब हिंदी पढ़के आए, तो हमें पता चला कि आपने तो हमें तारने की बात की है, और ते तो आप 50% और भारत की अंदर इन्होंने तारने को कह दिया, और ते जिस दिन अगर अपने अपना थपड उठा लेंगी तो इनका क्या हाल होगा बताईए, इनने तो हतियारों की विजरूत नी पड़ेगी, उनके हातों सी मार डालेंगी है, तो ये लोग जितने घटिया गंदा दोख ला रहे हैं, क्यों भाईया, क्यों परेशान हो रहे हो, जब धरम गरंथ लिखें, मान लो, जब मैंने लिखी दिया, कि मैंने चोरी की है, तो मैं चोरी की है, तो मैं चोरी की है, अपराज मान लो, आगे के लिए अच्छा जी बंजी न सुरू कर दो, इसमें क्या बा झाल झाल झाल